दोस्तों नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल। न्यूज़ क्लिक के कार्यक्रम न्यूज़ मंथन के साथ मैं Urmilesh. इस सप्ताह बजट का बजट का कार्यक्रम बहुत महत्वपूर्ण माना जाएगा देश के लिए और इस पार्टी के लिए भी जो देश पर इस समय राज कर रही है। भारतीय जनता पार्टी की केंद्र सरकार जो इस वक्त है, उसके मौजूदा कार्यकाल का ये आखिरी बजट था और इसके बाद चुनाव में उसको उतरना है 2024 के शुरू में, पहले हाफ में। तो दोस्तों ये बड़ी घटना है सरकार शासन के हिसाब से अगर देखा जाए तो, लेकिन इस बार का बजट बहुत कुछ खास नहीं है। खासकर जो चुनावी बजट बजट जिसे कहते हैं, जिसे कहा जाता है कि ज्यादा से ज्यादा लोकप्रिय बजट देने की कोशिश हर सरकार करती है चुनाव से ऐन पहले, लेकिन सरकार के इस बजट में ऐसी कोई लोक लुभावन घोषणा, कोई ऐसी नई पॉलिसी, ऐसा कुछ नहीं है। आम आदमी के लिए तो बिल्कुल कुछ खास नहीं है। हां, खास लोगों के लिए जरूर खास है। ऐसा क्यों किया गया, आखिर वजह क्या है? बहुत सारे लोग कह रहे हैं कि सरकार या सरकार चलाने वालों के दिमाग में जरूर कोई ना कोई स्ट्रेटजी है कि वो बहुत लोकप्रिय बजट, लोगों की आम पसंद का बजट देने के बजाय उन्होंने अपने ढंग से अपनी स्ट्रेटजी के हिसाब से बजट दिया है। उन्होंने इंफ्रास्ट्रक्चर पर ज़्यादा खर्च करने की बात करी है। अब उसका ठीक है, जनता को भी फायदा मिलता है, लेकिन ज़्यादा फायदा आज के हमारे भारतीय समाज में इस तरह के क्षेत्रों के खर्च पर किस तरह कहाँ कहाँ जा रहा है, ये अलग एक कहानी है जिस पर हम नहीं जाएंगे, हमारा वो विषय नहीं है। लेकिन हम ये कह रहे हैं कि आखिर चुनाव से ऐन पहले के इस बजट में वो क्या चीज है कि सरकार आश्वस्त है कि बहुत लोकप्रिय बजट, पसंदीदा लोगों की नजर में जो बजट होता है वैसा बजट पेश किए बगैर उसको जीतने का, चुनाव जीतने का, ये जो एक आश्वस्ति उसके दिमाग में है, एक जो कॉन्फिडेंस है, भरोसा है कि वो इसके बावजूद चुनाव जीतेगी, आखिर वो क्या है? दोस्तों इस बारे में मैंने इस बजट में बहुत सारी चीजें खंगालने की कोशिश की अपने तई, और हमने पाया कि अब जैसे गरीब लोग आमतौर पे इस देश में सबसे अधिक वोटर हैं, सबसे अधिक, लेकिन उनके लिए अगर आप देखिए जो आम गरीब है, मनरेगा में थर्टी, थर्टी थ्री परसेंट की कटौती हुई है। साठ हजार करोड़ का जो बजट है वो पिछले वर्ष के नवासी हजार चार सौ करोड़ से बहुत कम है।
इसके अलावा आप देखिए खाद्यान्न सब्सिडी, उसमें भी कटौती है, पेट्रोलियम सब्सिडी उसमें भी कटौती है और उनहत्तर हजार की कटौती है, खाद्य सब्सिडी में तो पचास हजार की कटौती है। तो ये सारी जो इस तरह की जो कटौतियाँ हैं और एजुकेशन पर जो कहा जा रहा है कि उन्होंने बढ़ाया है, लेकिन एजुकेशन पर कितना बढ़ाया है, है? सोशल वेलफेयर पर आप देखिए, अगर सोशल वेलफेयर जो स्कीम्स हैं इसमें इक्यावन हजार सात सौ अस्सी करोड़ की जगह छियासी हजार पाँच सौ दो करोड़ का केवल किया गया है एलोकेशन। शेड्यूल कास्ट जो कम्युनिटी अपने देश में है उस पर 8,700 करोड़ का जो जो एलोकेशन था, लेकिन कितना खर्च हुआ इस बार? खर्च हुआ केवल 7,722 करोड़। एसटी पर 4,111 करोड़ खर्च किया एलोकेशन था, लेकिन खर्च कितना हुआ? 3,874 करोड़। माइनॉरिटीज पर इसी तरह से, वो तो चौंकाने वाला आंकड़ा है, 1810 करोड़ का प्रावधान था, लेकिन खर्च किया सिर्फ 530 करोड़, सिर्फ 530 करोड़। और दोस्तों अगर आपको हम बताएँ कि जो आ, आ, कुल मिलाकर के शिक्षा और जो अपने देश में स्वास्थ्य है, कोविड 19 से देश दहल चुका है, पूरी पूरा पूरा जो पॉपुलेशन हमारे देश की है, आ, वो वाकई एक तरह से उसके लिए टेरर था, उसके लिए एक आतंक था कोविड, दोनों दोनों जो उसकी लहरें थीं। लेकिन इसके बावजूद जो है स्वास्थ्य पर जितना ध्यान सरकार को देना चाहिए था उतना नहीं दिया गया है इस बजट में। और फिर वो सवाल यही उठता है कि आखिर वो क्या चीज है कि जो जनता की जरूरत की चीजें हैं, जनता के लिए जो बेहद महत्वपूर्ण जो स्कीम्स हो सकती हैं, वहाँ पर सरकार ने ज्यादा खर्च नहीं करना चाहा है, ज्यादा एलोकेट नहीं किया है। और जो पिछले साल का हिसाब किताब है कि जितना बजट में घोषणा की जाती है और जो खर्च होता है उसमें बहुत ह्यूज गैप दिखाई दे रहा है और वो गैप बढ़ता ही जा रहा है। तो आखिर ये क्या वजह है? दोस्तों, हमारी, हमारा जो असेसमेंट है और हमने इसके लिए बहुत सारे लोगों से बात की है, हमने उत्तर प्रदेश के लोगों से, बिहार के लोगों से, झारखंड के लोगों से, मध्य प्रदेश और छत्तीसगढ़ में भी अलग-अलग तरह के लोगों से फोन पर हमने ये जानना चाहा कि आखिर हमारी सरकार को वो किस चीज का भरोसा है सबसे अधिक कि चुनाव वर्ष यानी 2024 में भले चुनाव हो, लेकिन 2023 के साथ ही चुनाव का एक तरह से बिगुल बज गया है अगर आप देखिए तो। तो चुनाव के इस, आ, इस आ, वर्ष में आ, जो एक डेढ़ साल में सब कुछ चुनावी माहौल गर्माता ही रहेगा, हर महीने गरमाएगा। अभी आप देखिए अयोध्या में क्या हो रहा है। तो आखिर क्या वो चीज है जिससे कि सरकार ने बजट पर उतना ध्यान नहीं दिया, बल्कि वो उसने अपना काम एक औपचारिक ढंग से किया है और ज्यादा से ज्यादा वो कुल मिलाकर उसका जो सारा खर्च है, जो बड़े बड़े जो कारपोरेट समूह हैं, बड़े बड़े जो पूंजी वाले लोग हैं, बड़े बड़े जो ठेकेदार होंगे, उनके फायदा के लिए ये बजट कुल मिलाकर काम करेगा। तो हमारा मानना है, जो लोगों से बातचीत के आधार पर जो असेसमेंट है लोगों का, कि दो कारणों से ये सरकार ज्यादा कॉन्फिडेंट है, ज्यादा भरोसा है, ज्यादा वो आश्वस्त है चुनाव जीतने के लिए, और वो है उसकी मुफ्त राशन की स्कीम। मुफ्त राशन करोड़ों लोगों को, 80 करोड़ लोगों को दिया गया था। हो सकता है थो, थोड़े दिन के बाद हो सकता है कुछ घटाएं घटाएं बढ़ाएं, वो अलग बात है, लेकिन आप सोचिए कि मुफ्त राशन की जो स्कीम है, जो इतने बड़े पैमाने पर लोग पा रहे हैं। और दोस्तों, बिहार के सारण जिले में मैं कुछ लोगों से फोन पर बात कर रहा था, और बात करने वालों में एक रिटायर्ड प्रोफेसर भी थे और दो तीन अध्यापक भी थे, कुछ ग्रामीण भी थे, तरह तरह के लोगों से मैंने बात की। पता यह चला कि मुफ्त राशन की स्कीम जो है उससे न सिर्फ दलित समाज, न सिर्फ ओबीसी समाज, न सिर्फ माइनॉरिटी के गरीब तबके, बल्कि अपर कास्ट के लोग भी काफी खुश रहते हैं। क्यों खुश रहते हैं? क्योंकि राशन पाने वालों की सूची में हर समाज के लोग हैं ज्यादातर, और जो जो लोग हैं उनमें ऐसे भी लोग हैं जो खाते पीते परिवार के भी हैं, जिनको फ्री के राशन की जरूरत नहीं है, लेकिन राशन उनको मिल रहा है। तो जो राशन उनको मिल रहा है तो शासन पसंद आ रहा है। शासन इसलिए नहीं पसंद आ रहा है केवल कि वो राशन उनके पेट में जा रहा है। बहुत सारा जो राशन मिलता है वो उसको खुले बाजार में बेच देते हैं। वही जो लोग राशन की दुकान से लेके आ रहे हैं, रास्ते में भी कई जगह वो बिक जाता है। क्यों? क्योंकि उनको जरूरत नहीं है, वो उससे बेहतर अनाज खाते हैं, उनके पास पैसा है, उनके पास ठीक ठाक कमाई है। सिर्फ गरीब लोगों के लिए वो एक आसरा है, इसमें कोई दो राय नहीं है, जिनके पास न जमीन है और न जिनके पास नौकरी है। लेकिन जो लोग ठीक ठाक स्थिति में हैं वो क्यों खाएंगे उस तरह की क्वालिटी का चावल या गेहूं? तो ये जो मुफ्त राशन है, एक तरह से हमारी मौजूदा सरकार और सत्ताधारी दल जिसे कहते हैं कि ये दूसरी सरकारों ने लाभार्थी एक कल्चर पैदा कर दी, लोगों ने एक मुफ्त की रेवड़ियां बांटी, ऐसी बात करते हैं सत्ताधारी दल के लोग, लेकिन दरअसल एक बड़े सेक्शन में वो भी रेवड़ियां बांट रहे हैं ताकि लोग याद रखें चुनाव में वोट डालते समय कि इसी सरकार के कारण उनको एक्स्ट्रा पैसा भी घर में आ रहा है और जो अनाज बेच कर आ रहा है।
तो एक तरफ मुफ्त राशन की योजना का एक प्लस है कि वो गरीब और नीडी लोगों के काम आ रही है, तो दूसरी है कि बहुत सारे लोगों को उससे पैसे की भी आमदनी हो रही है। और तीसरी बात जो एक सैद्धांतिक बात है कि आप राशन बांटकर क्या अपनी जो फूड सिक्योरिटी है उसको भी कहीं कमजोर तो नहीं कर रहे हैं, जिनको जरूरत नहीं है इतने राशन की दे, देने की फ्री में, उसको आप दिए जा रहे हैं। तो एक इस सवाल के साथ तो आ, मैं अपनी बात इस मुद्दे पर खत्म करता हूं कि ये मुफ्त राशन स्कीम को मौजूदा सरकार ने वोट की मशीन के तौर पे, एक उपकरण के तौर पे इस्तेमाल करना शुरू कर दिया है पिछले दो तीन सालों से, चार सालों से। इसके पहले अलग-अलग स्कीम्स थी, लेकिन इसको विधानसभाओं के चुनाव में भी आपने देखा होगा, यूपी के चुनाव के समय अवधि उसकी खत्म हो रही थी, लेकिन जैसे ही यूपी के चुनाव की घोषणा होनी थी उसके पहले ही इसको एक्सटेंड कर दिया गया। तो अब लोकसभा का मामला है, क्यों ना एक्सटेंड हो। और दूसरा जो मुद्दा है दोस्तों कॉन्फिडेंस की, वो ये है कि हिंदुत्व की आग या धर्म की धर्मांधता, जो भी आप कह लीजिए, हिंदुत्व की आग और धर्म की धर्मांधता, ये दूसरा एजेंडा है कि इस सरकार को पूरा भरोसा है, पूरा कॉन्फिडेंस है कि वो चुनाव हमेशा जीतती रहेगी जब तक ये आग है, जब तक ये धर्मांधता है। और ये महज संजोग नहीं है कि जो अयोध्या के मंदिर का जो ट्रस्ट है उसने पहले ऐलान नहीं किया था कि मंदिर का मंदिर कब बनकर तैयार होगा। इसको देश के गृह मंत्री और भारतीय जनता पार्टी के वरिष्ठ नेता अमित शाह जी ने त्रिपुरा की एक चुनाव सभा में, चुनाव सभा ही कहेंगे, तैयारी सभा थी, वहां जब वो गए उन्होंने ऐलान कर दिया कि 2024 के जनवरी में, बल्कि उन्होंने तो तारीख भी घोषित कर दी एक जनवरी, हालांकि वो तारीख सुना है मैंने कि वो चेंज की जा रही है, लेकिन 2024 के जनवरी में ही होगा। और मंदिर जो है वो अयोध्या में राम मंदिर, उसका बाकायदे लोकार्पण होगा, या यूं कह लीजिए कि उसकी शुरुआत हो जाएगी। तो ये 2024 के चुनाव के ऐन पहले, यानी जब जब रैलियां शुरू होंगी, चुनाव सभाएं शुरू होंगी, उसके पहले मंदिर का दरवाजा खुल जाएगा। तो ये सब कुछ बड़े ठीक ढंग से, बड़े ही सुनियोजित ढंग से, पहले से निश्चित किए गए कार्यक्रम के अनुसार हो रहा है। तो मेरा यह कहना है दोस्तों कि आज ही आप देखिए, अभी खबर अखबारों में लगातार छप रही है कि शालिग्राम जो पत्थर हैं किसी नेपाल की नदी से, संभवतः गंडक नदी से, उनको निकाल करके भारत लाया जा रहा है।
और वो पूरा जुलूस पूर्वक, धार्मिक जुलूस पूर्वक लाया जा रहा है। और वो गोरखपुर के इलाके से चलते हुए धीरे धीरे जो ट्रक हैं, पुलिस उनकी रखवाली कर रही है, झाल मजूरा बज रहा है, शंख घड़ियाल बज रहे हैं और पूरे की पूरी जो यात्रा है वो एक धार्मिक यात्रा बन करके और चारों तरफ घूमती हुई और फिर अयोध्या आ रही है। तो इस तरह के बहुत सारे कार्यक्रम होंगे। तो आपको याद होगा उस दौर में 89, 80, I think 89 के बाद की कहानी आपको याद होगी कि कैसे देश में अलग अलग जगहों पर तमाम तरह की पूजा होती थी, शिला पूजन कहीं हो रहा है, कहीं कुछ हो रहा है। वो माहौल इस चुनाव से पहले मुझे लगता है कि आरएसएस और विश्व हिंदू परिषद और जो संघ परिवार से जुड़े अन्य संगठन है वो पूरा क्रिएट करने की पूरी कोशिश करने जा रहे हैं। तो ये एक महत्वपूर्ण बात मुझे लगी कि ये देखा देखा जाना चाहिए कि सरकार को, सरकारी दल को कैसे ये भरोसा है कि वो चुनाव जीत जाएँगे, चाहे बजट कैसा भी हो। बजट की परवाह उनको नहीं है, उनको जनता की भी परवाह नहीं है। वो जानते हैं कि जनता का दिमाग कैसे चुनाव में बदल दिया जाता है और बदलने की जो उनके पास मशीन है वो कई बार कई बार उसका एक्सपेरिमेंट वो कर चुके हैं। और दोस्तों, दूसरा जो मुद्दा हमारा है इस बार न्यूज मंथन में वो है देश के कुछ हिस्सों में, खासकर जो हिंदी भाषी क्षेत्र हैं, वहां तुलसीदास कृत ramcharitmanas को लेकर समाज में इस वक्त तरह तरह के बयान, तरह तरह की बातें, तरह तरह के यूं कहा जाए कि बखेड़ा उड़ा हुआ है। और ये जो उड़ा हुआ है इसमें सोशल मीडिया की बहुत महत्वपूर्ण भूमिका है। ये ठीक है कि नेताओं ने भी कुछ बातें कही, लेकिन सोशल मीडिया के जरिए बहुत सारा जो मसला है उसको काफी बड़ा बना दिया गया है। हालांकि ये जो सवाल हैं ये मैं मानता हूं कि जायज हैं और ramcharitmanas की अनेक चौपाइयों पर जो नौजवानों ने सोशल मीडिया के जरिए या विभिन्न जगहों पर, विभिन्न प्लेटफॉर्म्स पर जो नेताओं ने सवाल उठाए हैं, उन सवालों में कोई कमी नहीं है, कोई उसमें गड़बड़ी नहीं है। तरीका भले गलत हो सकता है, जैसे समाजवादी पार्टी के किसी नेता ने और समाजवादी पार्टी के कुछ कार्यकर्ताओं ने कुछ ऐसा किया जिसे मुझे नहीं लगता कि जो जरूरी था और जिसको कि अवॉइड नहीं किया जा सकता था। लेकिन जो सवालात हैं चौपाइयों पर तुलसीकृत ramcharitmanas के, वे सवाल नए नहीं हैं। इस देश के दिग्गज बड़े लेखकों रांग, रांगेय राघव हों, यशपाल हों, गजानन माधव मुक्तिबोध हों या राजेंद्र यादव हों, इन तमाम लेखकों को आप पढ़कर स्वयं देख लीजिए कि उन्होंने कैसे सवाल ramcharitmanas पर उठाए हैं। तो ramcharitmanas एक साहित्यिक कृति है, एक महत्वपूर्ण साहित्यिक कृति है और उस पर अगर कोई सवाल उठाता है तो इसमें कोई दिक्कत नहीं है। आलोचना प्रत्यालोचना का जो सिलसिला है वो जारी रहना चाहिए।
लेकिन आज जो सोशल मीडिया का की वजह से इस बहस को या इस चर्चा को बहुत व्यापकता मिल गई है। निस्संदेह ऐसे सवालों और विमर्शों के ज़रिए एक पिछड़े हुए समाज की चेतना को ज़्यादा समुन्नत किया जा सकता है, लोगों को शिक्षित किया जा सकता है। अंधविश्वास जो अपने समाज में इतना ज़्यादा है, खासकर हिंदी भाषी क्षेत्रों में, उसमें लोगों को ज़्यादा बेहतर सोचने समझने वाला तार्किक और विवेक सम्मत व्यक्ति या शख्सियत बनाया जा सकता है, इसमें मुझे कोई दो राय नहीं है। तो साइंटिफिक टेम्पर की बात हमारा संविधान कहता है, आर्टिकल 51 ए एच, और वो उसमें हमने संविधान में ये कहा है, हमारे हमारे संविधान निर्माताओं ने और या बाद के दिनों में जब उसमें संशोधन किया गया कि लोगों के दिमाग को, उनके मिजाज को वैज्ञानिक बनाना चाहिए, तर्कसंगत बनाया जाना चाहिए, विवेकशील बनाया जाना चाहिए, इसमें कोई दो राय नहीं है। लेकिन दोस्तों, ये सब अपनी जगह है, पर आज के आज के दौर में, आज की राजनीति के संदर्भ में अगर मैं कहूँ तो ramcharitmanas की चौपाइयों को लेकर उठे ये सवाल समाज के राजनीति के बुनियादी सवाल नहीं है। राजनीति के तो हरगिज ये बुनियादी सवाल नहीं हो सकते आज की तारीख में। आप सामाजिक चेतना का विस्तार करते रहिए अलग अलग प्लेटफॉर्म्स पर, चाहे वो सोशल मीडिया हो या वो पब्लिक मीटिंग हो, स्टडी सर्किल हो, गोष्ठियां हो, सेमिनार हो, वो अलग बात है। अच्छी समीक्षा होनी चाहिए बगैर कटुता बढ़ाए हुए या कटुता पैदा किए हुए। लेकिन जहां तक राजनीति का सवाल है, उसमें यह सवाल न तो पूरे समाज के लिए और न उसके बड़े हिस्से यानी बहुजन समाज के लिए ये बुनियादी सवाल है, बिल्कुल नहीं। सरकारी उपक्रमों का आज जिस तरह अंधाधुंध प्राइवेटाइजेशन हो रहा है, जिस तरह रोजगार सिमट रहा है, जिस तरह शिक्षा और स्वास्थ्य क्षेत्र के निजीकरण का पूरा एक सिलसिला चल पड़ा है, आरक्षण के प्रावधानों को जिस तरह बेमतलब बनाया जा रहा है, जिस तरह लेटरल एंट्री का दौर शुरू हो गया है, निजी क्षेत्र में आरक्षण प्रावधानों के न होने का जो एक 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 जो दंश पूरा बहुजन समाज झेल रहा है, और यही नहीं, जो राष्ट्रीय स्तर पर जातिवार जनगणना से सरकार लगातार इनकार कर रही है, मैं समझता हूं कि ये हिंदी भाषी क्षेत्र, खासकर यूपी के दलित और पिछड़े वर्ग के नेताओं और दलों को अगर सचमुच राजनीति में प्रासंगिक बने रहना है तो उन्हें इन बड़े सवालों पर सोचना पड़ेगा। अगर वे नहीं सोचते, अगर वे सोचते हैं कि सिर्फ ramcharitmanas की चौपाइयों पर कुछ जरूरी सामाजिक सवाल, सांस्कृतिक सवाल, साहित्यिक सवाल उठाकर वो बाजी मार लेंगे, तो मैं समझता हूं ये मुगालते में है।
और कुल मिलाकर उनको ज़रूर सोचना पड़ेगा अपनी स्ट्रेटजी के बारे में, खासकर तब जब संघ परिवार पूरी तरह लैस होकर आ रहा है 2024 के चुनाव के लिए। धर्मांधता की पूरी की, धर्मांधता का पूरा का पूरा अंधड़ बहाने की कोशिश हो रही है। एक से एक बाबा लोग जुट गए हैं अभी से। एक बाबा रायपुर में थे, इसके पहले नागपुर में थे, अभी सुना है कि प्रयागराज आ गए हैं। तो बहुजन समाज में भी अगर बाबा लोग बा, बागा बाबा कोई बागेश्वर निकल आएगा बहुजन समाज में भी, तो उससे आप धर्मांधता को पाट पाएँगे या उससे आप मुकाबला कर पाएँगे, मुझे नहीं लगता। कुल मिलाकर सोचना पड़ेगा इन समाजों को जो उत्पीड़ित समाज हैं, समाज के जो शोषित हैं, जो दमित हैं, वरना वे भी माला पहनकर तुलसीदास की चौपाई पढ़ते रह जाएँगे और जो ज्यादा बड़े खिलाड़ी उनके बीच होंगे वे फिर अपने हिंदुत्व घराने में लौट जाएँगे। तो दोस्तों, ये बात इस विषय पर मैं कहना चाहता था। और आज न्यूज मंथन में बिल्कुल चलते चलते एक महत्वपूर्ण खबर, वो, वो ये कि दिल्ली के साकेत कोर्ट ने 2019 के जामिया मामले में, जामिया में जो हिंसा हुई थी उस मामले में कई छात्र युवाओं को डिस्चार्ज कर दिया है। उनके ऊपर लगे पुलिस के सरकार द्वारा लगाए गए सारे आरोपों को सिरे से खारिज कर दिया। और उसमें कौन-कौन लोग हैं जो डिस्चार्ज किए गए हैं? शर्जिल इमाम, आसिफ तन्हा, ये नाम याद रखिए, सारे अखबारों में छाए हुए थे एक दौर में, इनको देशद्रोही बताया जा रहा था, इनके आधार पर राजनीति की जा रही थी, इसके आधार पर चुनाव लड़ा गया था, लेकिन इनको कोर्ट ने, माननीय कोर्ट ने आज डिस्चार्ज कर दिया शनिवार की सुबह। और ये सफूरा जारगर, मोहम्मद इलियास, बिलाल नदीम, शाहजार रजा खां, चंदा यादव, इन सभी लड़के लड़कियों को जो बिल्कुल नौजवान हैं, पढ़ने लिखने वाले हैं, इनको डिस्चार्ज कर दिया गया है। लेकिन शर्जिल इमाम और कुछ एक और लोग अभी जेल से रिहा नहीं हो पाएँगे, क्योंकि इनके ऊपर यूएपीए की तरह की के तहत भी केस एक चल रहा है, तो वो अभी जेल में रहेंगे जब तक कि उस केस में वो डिस्चार्ज नहीं होते या उनको जमानत नहीं मिलती। शेष जो अन्य लोग हैं वो ऑलरेडी जमानत पर कई लोग हैं, लेकिन महत्वपूर्ण बात यह है कि पुलिस और सरकार की साजिश से जो केसेज उन पर इंपोज की गई थी उनसे वो बुरी तरह पूरी तरह मुक्त हो गए। तो आज इतना ही। नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल।